हेलो एंड वेलकम दू माई यूट्यूब चैनल जिसका नाम है फर्स्ट इंप्रेशन मेरा नाम है अमोल और चलिए आज के अन्बॉक्सिंग हम शुरू करते हैं तो आज हम अन्बॉक्स करने जा रहे है आर्सी कंप्रोल स्टर्न कार को तो चलिए अब इसको हम अन्बॉक्स करते हैं तो चलिए अब इसको हम पाहर निकालते हैं तो यह पाकेट और यह कैशी हम रख देते हैं बाजू में तो अब देखते हैं कार के तरफ तो आप इस पे देख सकते हो और प्रोड़क्ट बिलॉंग इंटो अ प्रोफेशनल कार इंटुजियस्ट इस पे दिया गया है स्टन्ट कार रेडियो कंट्रोल और वन इस्टु जो की 360 डिग्री स्पीन करती है और फूल फंक्शनिंग भी दी गई है फ्लिप भी करती है और इसकी स्पेड भी अच्छी कासी है तो इसको हमको टेस्ट करने के बाद ही पता चलेगा कि क्या यह वर्क करती है कैसे वर्क करती है तो चलिए बाकी तो कुछ बॉक्स पे दिया कर गया नहीं है तो चलिए अब हम इसको अन्बॉक्स करते हैं तो इसके हमने जो सेलो टैप्स थे वो काट दिया है इसको हम बाहर निकालते हैं इसको कहा से निकालना है बाहर देखके यहां से कुंदा आये थे और अब देख सकते हो यहको कालकर निकालते हैं और आप देख सकते हो इसकी यह बैट्रीज यह इसका चार्जर दिया गया है और यह तो कुछ बंदी हुई नहीं थी शायद नीचे और आप देख सकते हो यह रिमोट है पहले हम यह चार्जर और यह बैटरी पाजो में रख देते हैं और जैसे कि आप देख सकते हो इसका एक रिमोट दिया गया है जिसको की चार कीज दी गई है तो इसका फंक्शन तो हम बाद में देखेंगे जब इसमें हम बाटरी जडालेंगे और तो कार के तरफ देखते हैं तो आप देख सकते हो कार जादा बड़ी नहीं है लेकिन काफी अच्छी कॉलिटी का प्लास्टिक है और इसके टायर्स भी काफी बड़े दिये गए है और यह कलरफुल होने की बज़े से काफी अट्रक जब रहा है तो अभी इसमें बैटरी जडालने के बाद इसका फंक्शनिंग पता चलेगा चलिए अब इसमें हम बैटरी जडाल के लेते हैं तो बैटरी को बाहर निकालना पड़ेगा ठीक है पहले तो हम कार खोल लेते हैं देखते कि अंदर कैसे डालना है बैटरीज ठीक है तो अब निकाल लेते हम बैटरीज को एक बंडल में बैटरीज दी गई है और दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो इसमें स्रिफ तीनी बैटरीज दी गई है जो कि हम कार में डाल सकते हैं रिमोट के लिए कोई अलग से बैटरीज नहीं दी गई है और जैसे कि आप देख सकते हो, इसका कलर मुझे इतना कुछ अट्रेक्टिव नहीं लगा, कार का और रिमोट का, लेकिन बिल्ड कॉलिटी काफी अच्छे है, मतलब मजबूत लग रही है यह गाड़ी, तो चलिए अब इसके हम बैटरीज डाल लेते हैं, ठीक है, तो इसका जो स्क्रू है, हम वो टाइट कर लेते हैं, अताकि यह निकले ना, तो यह हमने अभी टाइट कर लिया है, सब कुछ, तो अब हम रिमोट में भी दो बैटरीज डाल लेते हैं, जो की ए टाइप की है, अब देख सकते हैं, और इसका भी हम स्क्रू अभी टाइट कर लेते हैं, तो हम बाकी की चीज़े बाजू में रख देते हैं, और चलिए देखते हैं इसकी फंक्शनलिटी, जैसे की आपने देखा, मैंने इसमें बैटरीज डाल लिए, तो अभी यह हम बटन दबाके देखते हैं, तो आप देख सकते हो, यह राइट साइड में इसके अगले दोनों भी टाइस मूग कर रहे हैं, और इससे की आप देख सकते हो, कि यह भी टाइस मूग कर रहे हैं, ठीक हैं, तो इससे क्या होता है, यह देखते हैं हम लोग, देखो, आप देख सकते हो, इससे यह फॉरवड भी जा रही है और जो साइड के जो कीज है उससे उसके अगले दो टायर्स आप देख सकते हो मुव हो रही है और अगर हम दोनों कीज एक साथ अगर दबाते है तो आप देख सकते हो यह कैसे गूम किये जगह पर ही तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यह 360 भी मूव होती है तो आप देख सकते हो इसकी स्पीड भी अच्छी कासी है जिसको हम अच्छे से फॉरवड और रिवर्स ले सकते है आप देख सकते हो अभी यह रिवर्स आ रही है ठीक है तो इसकी स्पीड भी अच्छी कासी है त तो आप देख सकते हैं इसका कलर मुझे इतना कुछ खास पसंद नहीं आया है लेकिन इसकी बिल कॉले की अच्छी खासी मजबूत है इसकी स्पीड भी अच्छी है तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए मेरे